हाई गाईस वेलकाइब बाक टो माई चैनल होप यू आ डोइंग सो वेल आज के इस वीडियो में मैं आपको एक अमेजिंग सी स्वीट डिश दिखाने वाली हूँ जब आपके ख़र पे कोई भी सदन गेस्ट आ जाते हैं उनके लिए ये बनाने के लिए पूरफेक्ट डिश है तो चलिए शुरू करते हैं किस बात की देरी तो सबसे पहले आपको चाहिए हो यहां पे जलिटन अगर आपके पास जलिटन नहीं है अग्रा-ग्रा का भी आप इस्तिमाल कर सकते हैं इसे जनरली चाइना ग्रास भी बोला जाता है ये वेजी टेरन है और अल्ली 30 रुप करके रखे 10 मिनिट के लिए अब हम लो फ्लेम में रखके इस अच्छा से बॉल करेंगे तो 2-3 मिनिट में यह बहुत ही अच्छा से चेंज हो जाएगा लिक्विट फॉम में आ जाएगा मैं आपको दिखाती हूं एक-दो मिनिट में इस से आपको दिखाए देगा अब अब इसी स्टाउट पे आप रख लीजिए तो इसे मैंने थोड़ा सा बॉल किया था तो अब जैसी यह बॉलिंग पॉइंट स्टार्ट हो जाए तब यह जलीटन लिक्विड आप इसमें डाल दीजिएगा तो जैसी आप जलीटन लिक्विड आड करते हैं इसे अच्छे से म मिठा आप खाते हो उतना आप डाल सकते हो उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कीजिए जब तक की चीनी पिगल नहीं जाती तब तक आपको मिक्स करना है एंड लास्ट एंड फाइनल आपको इसमें एक चमच घी डालना है और उसके बाद आप इसे अच्छे से मिक्स कीजि अब 5-10 मिन्ट के लिए आप वेट करना और ये दूद जो है दही के जैसे जम जाएगा क्योंकि इसमें जेलिटन है तो ये काफी जल्दी थेक हो जाता है अब आप इस प्लेट को बिल्कुल भी हिलाना मत यहां से वहां मत करना और इसके ओपर धकन भी आपको लगागाना की जरुवत नहीं है विदिन 5-10 मिन्ट में ये बहुत ही अच्छे से जम जाएगा तो 5-10 मिन्ट के बाद की फुटेज है दोस्तों ये अब चाकू लेकि इसे अच्छे से कट कर लीजिए आपको जिस शेप में चाहिए उस शेप में आप काट सकते हो तो यहाँ पे मैं diamond shape में कट कर रही हूँ अगर आप चाहते हो तो square shape में भी आप कट कर सकते हो तो जैसी आप कट करते हो इसे बहुत ही आराम से lift करना अगर आप जल्दी बाश करोगे तो ये तूटने का chances भी जादा रहते है क्योंकि यह gelatin है तो जल्दी ब्रेक हो जाता है तो आप देख सकते हैं जो diamond shape है वो बहुत ही अच्छे से कट के निकला है हुए तो हमारा sweet जो है बन के तयार है दोस्तों सिर्फ एंड सिर्फ इसमें 10 से 15 मिन लगते हैं और बहुत ही जल्दी यह बन जाता है तो यहां तक थी मेरी वीडियो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो like कीजे, share कीजे, comment कीजे and definitely subscribe कीजे thank you so much for watching until then take care bye bye